और आए रुक करते हैं खबरों का प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी ने राज्ट को संबोधित किया इस संबोधन में मोधी ने तीनों नए कृशी कानूनों को वापिस लेने का बड़ा ऐलान किया अपने संबोधन में उन्होंने कहा है कि सरकार तीनों कुछी कानूनों को नेक नियत के साथ लाई थी लेकिन यह बात हम किसानों को समझा नहीं पाए बता दें कि पीम मोदी का यह संबोधन कोरोना के दौर में देश के नाम ग्यारवा संदेश था पीम ने आगे कहा कि हमारी सरकार किसानों के लिए खास कर चोटे किसानों के हिद में पूरी सत्य निश्ठा से किसानों के प्रती संपूर्ण समर्पन भाव से यह कानून लेकर आय थी लेकिन यह हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझा नहीं पाए हम पूरी विनमरता से किसानों को समझाते रहे बाचीत भी होती रही हमने किसानों की बातों को समझने में कोई कसर नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतरास था उन्हें सरका कानून वापिस लेने का फैसला कर लिया है इस महीने हम इसे वापिस लेने की प्रक्रिया पूरी कर देंगे देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश पर्व है ये समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को ये बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुषी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसथ 17 में इसी महिने में हम तीन कुरुषी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियों मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नए